Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मिर्ची वड़े की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है और इसे बनाएंगे हम बहुत ही डिफरेंट स्टाइल में। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, फटाफट से बनाते हैं इसे।
तो फ्रेंड, Mirchi Vada बनाने के लिए सबसे पहले हम स्टफिंग तैयार करेंगे। तो स्टफिंग तैयार करने के लिए हम एक पैन में डालेंगे दो छोटे चम्मच के करीब तेल और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे।
तो जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग डालिएगा। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़े से राई दाने। तो यहाँ पर हमने मोटी वाली राई का इस्तेमाल किया, आप चाहें तो यहाँ पर महीन वाली राई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से अदरक के टुकड़े और थोड़े से करी पत्ते। तो अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से चटकने देंगे। तो जैसे ही हमारे जीरा और राई अच्छे से चटकने लगेंगे हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह पर आप कोई दूसरी सब्जी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो प्याज को हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि हमारी जो प्याज है वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए और उसका जो कच्चापन है वो भी निकल जाए। तो जैसे ही हमारी प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से स्पाइस। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना हल्दी पाउडर, इससे हमारी स्टफिंग में काफ़ी अच्छा सा कलर आएगा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितना धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच जितना हम इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ी सी रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने हरी मिर्च डाली है तो यहाँ पर हम उसे स्किप कर रहे हैं। तो अब इन सभी मसालों को हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही हमारे मसालों से अच्छे से खुशबू आने लगेगी तब हम इसमें ऐड करेंगे उबले हुए आलू। तो मेक श्योर कीजिएगा कि फ्रेश आलू का इस्तेमाल करें ताकि आपका नाश्ता बहुत ज़्यादा अच्छा बने और इसके अंदर बिल्कुल भी लम्स ना बने। तो यहाँ पर हमने तीन से चार उबले हुए आलू का इस्तेमाल किया है, इसे हमने इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट कर दिया है। तो आलू को अच्छे से भूनने के बाद एक मैशर की हेल्प से हम इसे अच्छे से मैश कर देंगे ताकि इसके अंदर बिल्कुल भी लम्स ना बचें। अगर आपके पास इस तरह का मैशर नहीं है तो आप आलू को अच्छे से ग्रेट करके भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो देखिए आलू को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। तो अब इस मैश किए हुए आलू और मसालों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे भी हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। तो जैसे ही हमारे ये आलू अच्छे से भुन जाएंगे हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच जितना गरम मसाला पाउडर, इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़े से नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं अपने नाश्ते को थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए। तो यहाँ पर इन सभी मसालों को डालकर हम इसे अच्छे से भूनेंगे और तकरीबन दो से तीन मिनट अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया। हरी धनिया डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और यहाँ पर हमारी जो स्टफिंग है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। तो अब अपनी गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो जब तक हमारी स्टफिंग ठंडी हो रही है तब तक कि अपने हम दूसरी तैयारी कर लेंगे। तो फ्रेंड, इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम ले लेंगे पापड़। तो यहाँ पर हम तीन से चार पापड़ लेंगे। तो यहाँ पर हमने उड़द दाल पापड़ लिया, आप चाहे तो इसकी जगह पर मूंग दाल पापड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस तीन से चार पापड़ आपको लेने हैं। उसके बाद एक मिक्सिंग जार ले लेनी है और इन पापड़ों को आपको इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में तोड़कर इसमें ऐड कर देना है।
आप चाहें तो पापड़ों को भिगो कर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। पहले आप पापड़ को अच्छे से पानी में सोक कर लें, उसके बाद आप इसे ऐड करें, लेकिन ये डायरेक्ट भी पिस जाता है। तो यहाँ पर हमने पापड़ों को तोड़कर इसमें ऐड कर दिया है। इसके बाद हम डालेंगे एक चौथाई कप जितनी सूजी। सूजी से हमारा जो नाश्ता होगा वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो सूजी आप मोटी या महीन कोई भी दाने के इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपके घर में ईजिली मिल जाए। तो इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच जितना बेसन। बेसन से हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छे से बाइंड होगा। तो देखिए इस तरह से दो छोटे चम्मच जितना बेसन हम इसमें ऐड कर देंगे और इसमें हम डालेंगे एक कप जितना पानी। तो इसे हम दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से फूल जाए। उसके बाद हम इसे एक पेस्ट के रूप में बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है। तो इसी तरह का स्मूथ पेस्ट आपको बनाना है। इसकी जो थिकनेस होगी वो भी मैं आपको दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं। तो कुछ इसी तरह का बैटर आपको तैयार करना है। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं, क्योंकि हमने इसके अंदर सूजी का इस्तेमाल किया है तो ये सूजी फूलती है बहुत ज़्यादा, इसलिए हम बहुत ज़्यादा गाढ़ा बैटर नहीं बनाएंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और हरा मिर्चा। आप चाहें तो यहाँ पर लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे, क्योंकि हमारे पापड़ में नमक था तो इस बैटर में हम नमक बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हमारा बैटर बनकर रेडी हो चुका है। तो अब फटाफट से अपनी स्टफिंग को हम ले लेंगे जो हमने तैयार की थी। इस स्टफिंग को हम मिर्ची वड़े में फिल करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको मिर्चियों को अच्छे से वॉश कर लेना है। एक से दो पानी अच्छे से वॉश करके आपको इसे अच्छे से फिल करना है। तो यहाँ पर हम इसमें थोड़ा सा इस तरह से कट लगाएंगे। उसके बाद अपने आलूओं को इसके अंदर हम फिल कर देंगे। तो स्टफिंग आप अपने अकॉर्डिंग इसमें फिल कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा स्टफिंग वाले पसंद है तो आप इसमें ज़्यादा फिल कर सकते हैं, वरना आप इसमें कम भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने स्टफिंग को इसके अंदर अच्छे से फिल कर दिया है। तो इसी तरह से हम अपनी बाकी बची मिर्चियों को भी फिल कर लेंगे। तो यहाँ पर चलिए फटाफट से इसे हम फिल कर लेते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर सारी मिर्चियों को बनाकर रेडी कर लिया है और हमारा जो बैटर है वो भी बनकर रेडी हो चुका है। तो अब फटाफट से इन्हें हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हमने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। तो जैसे ही हमारा तेल मीडियम गर्म हो जाएगा, अपने तैयार किए हुए नाश्ते को यानी कि मिर्ची वड़े को हम इस तरह से बैटर में अच्छे से कोट करेंगे। उसके बाद हम इसे डायरेक्ट तेल में ऐड करेंगे। तो एक साथ सारे मिर्ची वड़े को आप बिल्कुल भी फ्राई ना करें, वरना आपके जो मिर्ची वड़े होंगे वो आपस में चिपकने लगेंगे और ये बिखर जाएंगे। तो इस तरह से मेक श्योर कीजिएगा जितना पैन में आ रहे हैं उतने ही मिर्ची वड़े को फ्राई करें। तो यहाँ पर हमने चार से पाँच मिर्ची वड़े को इसमें ऐड कर दिया है क्योंकि हमारा पैन बड़ा है। आप चाहें तो इन्हें कढ़ाई में भी फ्राई कर सकते हैं। तो एकदम डिफरेंट स्टाइल की ये मिर्ची वड़े की रेसिपी है। तो एक बार इस तरह से ज़रूर बना के देखिएगा। इसके अंदर जो पापड़ का टेस्ट आता है वो बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगता है। तो देखिए इस तरह से आपको इसे फ्लिप कर देना है और अलट पलट के दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से क्रिस्पी होने तक पकाना है। तो जैसे ही इसमें प्यारा सा कलर आ जाएगा और आपको लगेगा ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी होगा, तब आपको इसे तेल से बाहर निकाल लेना है और इसे आपको गर्मा गर्म सर्व करना है। तो इसी तरह से हम अपने बाकी बचे मिर्ची वड़े को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स बनकर तैयार हो चुका है हमारा ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और गर्मा गर्म नाश्ता। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा tasty होता है और बनाना भी इसे बेहद आसान है। बहुत ही कम चीज़ों में हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो एक बार ज़रूर से बनाइए और हमें कमेंट में बताइए कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thanks for watching.